नमस्कार बच्चों लीजिए एक रक्षा बारी की फिजिक्स में हम आज संट के बारे में अध्यन करते हैं तो संट अल्प प्रतिरोत का एक तार होता है जिसे धारमापी की कुंडली की सुरक्षा के लिए उसके साथ सदेव समांतर क्राव में जोड़ा जाता है तो बच्चों यहां पर यह आपका धारमापी है और मान लीजिए इस संट को हम समांतर क्राव में नहीं जोड़ते हैं तो हमारा जो धारा आई है वो पूरा का पूरा इस धारमापी से होकर से होकर के जाएगी और यदि यह उच्च धारा हो तो हमारा धारमापी का जो पूर्डली जो पतले तार से बने होते हैं उसमें ज़्यादा उसमा उत्पन होती है और इस कारण से वो जल जाती है और दूसरा जब इस धारा का मान बहुत ज़्यादा होता है तब इसका संकेतक ज़ो है ज़्यादा मान को दिखाने लगता है और इस कारण से जो किनारे पर किल लगे रहते हैं संकेतक को रोपने के लिए उससे तकरा जाती है और मूर करके तूड़ी आती है तो इन दो खराबी को जो धारमापी में आ जाती है याने संद यदि न हो तो धारमापी का कुंडली उच्च उसमक करण जल जाती है धारादी कोने पर और साथ संकेता भी तूट करके खराब हो जाता है इसको रोकने के लिए हम धारमापी के साथ समांतर करम में अलप प्रतिरोद का तार जोड देते हैं और इसी अलप प्रतिरोद के तार को हम क्या कहते हैं संट कहते हैं और संट की पारिभास संट अलपर प्रतिरोत का एक तार होता है जिसे धारमापि की कुंडली की सुरक्षा के लिए उसके साथ सदयो समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है यहां पर आप देखते हैं कि這संवांतर क्रम में जुड़ा हुआ है और यह जो परिपत तो कुछ भाग ज़ो है और कुछ दारा जोह रूप में यहां पर ग रहते हैं इसे जिसे यह जो कर को साइड में बाइव पास रास्ता मी लिए कि ये और तो अब बच्चों हम आ जाते हैं इसके समीकरण पर माना धारमापी के कुणली का प्रतिरोध जी कुणली का धारमापी का खुद के कुणली का प्रतिरोध होता है मान लिजी ओ जी है और हमारा संड का कि इसका प्रतिरोध निरुकृतं कर रहा है और और माना परिपक्त में बहने वाली धारा आई सब आई धार कुल यहां पर आए और तब आई जी धारा धारमापी में से प्रहित हुआ और IS धारा संट में से होकर के प्रहित हुआ इस तरह से हम देखते हैं कि कुल धारा I बराबर ये दो भाग में बढ़ गया है इधर से अब गया तो ये दो भाग में बढ़ गया यानि इन दोनों के योग के बराबर I हुआ और इसलिए हम देखते हैं कि कुल धारा आई बरावर आई जी याने धारा मापी में से बहने वाली धारा प्लस संट में से होकर के बहने वाला वाली धारा अब हम ओम के नियम से देखते हैं कि धारमापी के सीरों के विज विभांतर और संड के सीरों के विज विभांतर बराबर होते हैं क्योंकि एक समांतर का मजूड़े हैं इसलिए इस सीरे और इस सीरे पर और इसके राइट राइट सीरे पर यानि इन दोनों सीरों पर जो है हमारा बीवहांतर समान होता है अब बच्चों यहां पर हम यह देखते हैं कि इनके दोनों के सीरों के बीवहांतर समान होता है इसलिए धी बरावर I into R याने धारा मापी में से प्रहित होने वाली धारा IG और उसका प्रतिरोध यह उमकिनियम से आप जानते हो तो IG into G बरावर संड में से होकर के प्रहित होने धारा IS into S यह दोनों याने दोनों के बीवहांतर बरावर हैं तो बीवहांतर के बदले में I, R के सुत्र को यहां पर प्रयोक्त किया गया है यानि उसके धारमापी के पर प्रहित होने लिधारा और उसका प्रतिरोध और संड में से होकर के प्रहित होने लिधारा और उसका प्रतिरोध यह बराबर हुए अब हम यहाँ पर देखते हैं इसको पक्षांतर कर दीजिए आपको IG को इधर ले आएगे यह इधर गुणा में है इसलिए इसके हर में जाएगा और S को इधर लेएगे तो यह हो जाएगा G अपान S इकल टू I S यह IG को इसके हर में ले जाएगे इन्टो IG अब बच्चों यहाँ पर इसके दोनों पक्षां में हम वन जोड देते हैं पहले दोनों पक्षां में इसलिए आपका I S इसको इसको चेंज कर दे रहा हूँ है अब ही I S इन्टो IG प्लस वन इकल टू G अपान S प्लस वन अब बच्चों यह मिश्र भिन्यक रूप में है इहाँ I J एकल आईजी और प्लस आईएस उपर में आपका हो जाएगा I S प्लस आईजी अपान आईजी इसके साथ गूणडा और इसके उपर में जोड दिये बटे अपान आईजी इधर का भी ऐसे होगा S का वन के साथ प्लस G के साथ जोड़ोगे मिश्र भिन्यक को आप जीस तरह से हल करते हो उसी तरह से इसको भी करोगे G प्लस S अपान S अब बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं आईएस प्लस आईजी यह कुल धार का मान है इससे पहले वाले समिकरण में हम देखे थे यह देखे आई बराबर आईजी प्लस आईएस यह यानि कुल धारा बराबर धारमापी में से बहने वाली धारा प्लस संट में से होकर बहने वाली धारग बराबर है इस मान को हम उहाँ पर रख देते हैं जाने यहाँ पर आई रख सकते हैं समी कराड़ एक से इसका हो गया पूरा धारग बटे आई जी बराबर है जी प्लस एस अपान एस और बच्चों इसको आप पलवर दिजिए इसको आई जी अपान आई इकल टू यह भी चेंज हो जाएगा एस अपान जी प्लस एस अब बच्चों इहाँ पर यदि मुख्य धारगा एनवा भाग धर्मापी में से प्रहित हो यदि मुख्य धारगा एनवा भाग धर्मापी में प्रहित हो तो हमारा तो आई जी बटे आई बराबर वन अपान एन यानि कुल धारा वन यदि एनवा भाग जा रहा है तो वन अपान एन और इस तरह से यह धर्मापी में से प्रहित होनी ओली धारा यानि धर्मापी के से प्रहित होनी ओली धारा का बाग है आई जी अपान आई बराबर एक बटे इसलिए इसको हम समिकरण में आगे मान रखेंगे आपका समिकरण इस समिकरण में IG upon I equal to S upon G plus S में रख दिए ये प्रक्षता आपका बरावर है तो यहाँ पर हम 1 upon N को रख देंगे याने 1 upon N बरावर राइट साइट वही रहेगा S upon G plus S और बच्चों इस तरह से इसको इधर गुना कर दिजिए इसको इधर गुना कर दिजिए याने N S बरावर G plus S और इसलिए बच्चों इस S को इधर लेएए G को इधर रहने दिजिए तब यह हो जाएगा G equal to अपका N S minus S और इसलिए हमारा S को कामन कर दिजिए यह हो जाता है N minus 1 S यह G equal to आपका S को हम कमन कर दिए बाहर में और इस तरह से S बरावर हम निकाल लेते हैं यह S कमान तो यह इसके हर में आ जाएगा इधर बुणा है इसलिए इसलिए S बरावर जी अपान 10 minus 1 तो बच्चों यही आपका संद का सुत्र है याने यदि हम मुख्य धारा के इन वे भाग को संद के प्रतिरोत को धारा मापी के प्रतिरोत का एन माइनस वे नुआ एन माइनस एक वह भाग होना चाहिए तीस सुत्र के साज़ता से आप धार मापी के पराज को बढ़ा सकते हो और धार मापी में इसे प्रावित होने अल धारा को कंट्रोल कर सकते हो तो आसा करता हूँ आप लोग को समाज आया होगा और रुप्या नए हो तो चैनल को सब्स्क्रेइब करके बेल आइकन को भी दबाईए ताकि हमेशा वीडियो आपको तुरंत मिले थैंक्स